क्या मैं आपके लिए दरवाजा खोलूं? क्या मैं आपकी मदद करूं? क्या तुम्हारे क्या मैं तुम्हारे लिए सुई में धागा पिरो दूं? दोस्तों इस तरह के सेंटेंस दोस्तों इस तरह के सेंटेंस आप हिंदी से इंग्लिश में किस तरह ट्रांसलेट करेंगे यही मैं आपको बताने वाला हूं। जो डे, डेली रूटीन में आप इंग्लिश बोलते हैं, जो रोज आप उपयोग में लाते हैं इस तरह के सेंटेंस। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। गाइस, मैं आज आपको shall का दूसरा उपयोग बताने वाला हूं। shall को जो है हम केवल आई के साथ ही उपयोग करेंगे। जब आई के साथ इसको इंटरोगेटिव सेंटेंस में उपयोग करते हैं तो इसका हिंदी मतलब लिखने निकलेगा ऊ। जैसे मैं आऊं, क्या मैं आपके लिए सुई में धागा पिरोऊं, इस तरह से सेंटेंस। तो दोस्तों इसका जो है दूसरों की इच्छा जानने के लिए उपयोग किया जाता है, है ना। जिसे क्या मैं आपके लिए दरवाजा खोलूं, इस तरह जब दूसरों की हमें इच्छा जाननी हो तो हम जो है इंटरोगेटिव सेंटेंस में shall का उपयोग करेंगे आई के साथ, और हिंदी अर्थ निकलेगा आपका ऊ। तो इसका फॉर्मूला कैसा होगा? सबसे पहले लिखना है आपको सब्जेक्ट, सबसे पहले लिखना है आपको shall, फिर लिखना है आई सब्जेक्ट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। तो शुरू करते हैं दोस्तों। क्या मैं आपके लिए दरवाजा खोलूं? Shall I open the door for you. क्या मैं आपकी मदद करूं? Shall I help you. क्या मैं तुम्हारे लिए सुई में धागा पिरो दूं? Shall I thread the needle for you. दोस्तों मैं प्रैक्टिस के लिए कुछ आपको सेंटेंस दे रहा हूं जो आपको हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।